चंद्रमा, जिसे हम स्काई में कभी पूरा चमकते देखते हैं तो कभी ये हमें आधा दिखाई देता है, कभी ये क्रेसेंट शेप में तो कभी पूरा गायब हो जाता है। तो आइए आज डिस्कस करते हैं Moon से रिलेटेड डिफरेंट फैक्ट्स को, जो वास्तव में स्काई में मौजूद एक सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट ही है। चंद्रमा हमारे सोलर सिस्टम का फिफ्थ सबसे विशाल और हमारी अर्थ का एकमात्र Natural satellite है, जो अर्थ के चारों ओर ठीक वैसे ही चक्कर लगाता है जैसे कि अर्थ सन के अराउंड अपने ऑर्बिट पर मूव करती है। अर्थ और Moon के बीच का डिस्टेंस लगभग three lakh eighty four thousand four hundred kilometre है और इसका प्रकाश अर्थ तक पहुँचने में लगभग 1.3 सेकंड का टाइम लगता है। वहीं सन हमारी अर्थ से 14.96 करोड़ किलोमीटर दूर है और सन की लाइट अर्थ तक पहुँचने में लगभग 8 मिनट 16.6 सेकंड का टाइम लगता है। जैसा कि हम जानते हैं कि अर्थ और Moon दोनों पर ही अपना प्रकाश नहीं है और ये दोनों ही सन की रोशनी से प्रकाशित होते हैं। तो आइए जानते हैं कि अगर Moon का अपना कोई प्रकाश नहीं है तो वो हमें स्काई में दिखाई कैसे देता है। दरअसल सन की रेजेस जब रात के समय चंद्रमा पर पड़ती हैं तो वो रिफ्लेक्ट होकर हमारी अर्थ तक पहुंचती हैं, जिसकी वजह से रात में चांद हमें चमकता हुआ दिखाई देता है। और क्योंकि दिन में सूर्य की रोशनी ज़्यादा होती है, इसलिए ये हमें नज़र नहीं आता। Moon के सरफेस पर ग्रेविटेशनल फोर्स वीक होने की वजह से Moon का अपना कोई एटमॉस्फेयर नहीं है और यहाँ की सतह पर पानी भी नहीं पाया जाता। ऐसे में यहाँ ना तो बादल बन सकते हैं और ना बारिश हो सकती है। कोई एटमॉस्फेयर ना होने की वजह से यहाँ हवा भी नहीं चलती, इसलिए एस्ट्रोनॉट्स यहाँ अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाते हैं। स्काई में दिखाई देने वाले दूसरे सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स हमेशा अपने एक्चुअल शेप एंड साइज़ में दिखाई देते हैं, जबकि Moon का शेप एंड साइज़ चेंज होता रहता है। इसका मेन रीज़न Moon का अर्थ के अराउंड मूवमेंट करना और सन से आने वाली रेजेस का रिफ्लेक्ट होना है। तो आइए समझते हैं ये कैसे होता है। चंद्रमा अपने एक्सेस पर अपना एक rotation period 27.3 डेज में और अर्थ के अराउंड अपना एक revolution period लगभग 29.5 डेज में कंप्लीट करता है।
इस दौरान वो एक बार अर्थ व सन के बीच में और एक बार अर्थ के पीछे आता है। अर्थ के अराउंड मूवमेंट के दौरान वो सन तथा अर्थ से डिफरेंट एंगल बनाता है। जब Moon अर्थ के आगे आता है, तब सूर्य से आने वाली रेजेस रिफ्लेक्ट होकर अर्थ पर नहीं आती और चंद्रमा अर्थ से दिखाई नहीं देता। ऐसा अमावस्या की रात को होता है। और जब चंद्रमा पृथ्वी के पीछे होता है, तब सन की रेजेस चंद्रमा पर पड़कर पृथ्वी तक सीधे आती हैं और चाँद पूरा गोल दिखाई देता है। ये पूर्णिमा की रात को होता है। वहीं एक मंथ में दो बार सन, अर्थ और Moon राइट एंगल बनाते हैं। ऐसे में Moon अर्थ से आधा दिखाई देता है। इसी तरह अलग अलग एंगल होने के कारण चंद्रमा हमें अलग अलग शेप में दिखाई देता है, जिन्हें चंद्रमा की कलाएँ या फेजेस ऑफ the Moon भी कहा जाता है। कई बार Moon के चारों ओर इंद्रधनुष की तरह छल्ले नजर आते हैं, इसे हेलो रिंग कहा जाता है। सन के बाद स्काई में सबसे ज़्यादा चमकने वाला सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट Moon है, जिसे हम देख सकते हैं। चंद्रमा पर एक दिन अर्थ के 14 डेज के बराबर होता है और इतनी ही लंबी रात भी होती है। सूरज की रोशनी में यहाँ का सरफेस टेम्परेचर 127 डिग्री सेल्सियस तक और रात होने पर यहाँ का सरफेस टेम्परेचर माइनस 173 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है। लगभग 30 डेज में अर्थ के अराउंड मूवमेंट की वजह से इसका एक ही भाग हमेशा अर्थ के सामने रहता है। आई होप आपको मेरा ये वीडियो भी नॉलेजेबल लगा होगा। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ उसे लाइक करें, कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज़ बताएँ, इसे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। Thank you.